भीदर घात को लेकर उत्राखंड बीजेपी भले ही अभी जूझती हुई नजर आ रही हो लेकिन बीजेपी के नेता कॉंग्रेस को जरूर इस मामले पर नसीहत देते नजर आ रहे हैं। लेकिन कॉंग्रेस में जो गुटबाजी है जो अंतर डाला है वो खुलकर सडकों पर आ चुका है और कॉंग्रेस को पहले यही देखना चाहिए था। पहुमत के साथ जीत रही है और सरकार बनाने जा रही है। जहां तक कॉंग्रेस का सवाल है तो कॉंग्रेस नेताओं को इस साफ अनभव हो गया है कि उनकी पार्टी चुनाव में बुरी तरह से हारने वाली है। क्योंकि पहले उनके द्वारा एलक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन पर सवाल ख़़े करना और अब पोस्टल बैलेट के बारे में बवाल करना साफ दर्शाता है कि वे हताशता है।